नमस्कार साथियों, Emitra यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो साथियों, आज के वीडियो हम आपको बताने वाले हैं राजस्थान के अंतर्गत 2023 में होने वाली सभी भर्तियों में जिन बच्चों के माता-पिता की मृत्यु कोरोना के समय हो गई थी, उनको अब सरकारी नौकरी का प्रावधान सीएम अशोक गहलोत ने प्रदान कर दिया गया है। तो पूरी जानकारी को हम आपको डिटेल्स के साथ बताएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा अनुरोध है, यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को शेयर जरूर करें, जिससे साथ ही सभी कैंडिडेटों को इस योजना के बारे में जानकारी प्राप्त हो सके। चलिए साथ ही वीडियो में डायरेक्ट आगे बढ़ते हैं। राजस्थान सरकारी भर्तियां 2023, कोरोना से अनाथ बालक बालिकाओं को वयस्क होने पर सरकारी नौकरी मिलेगी, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दी मंजूरी। अब क्या-क्या यहाँ पर टर्म्स और कंडीशन साथियों रखी गई है, पूरी अपडेट के साथ हम आपको बताते हैं। मुख्यमंत्री ने दी मंजूरी। कोरोना से अनाथ बालिकाओं बालक बालिकाओं को वयस्क होने पर सरकारी नौकरी दी जाएगी। राजस्थान सरकार कोरोना महामारी के कारण अनाथ हुए बालक बालिकाओं को वयस्क होने पर अनुकंपा नियुक्ति देगी। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने इसके लिए विभिन्न सेवा नियमों में संशोधन के प्रस्ताव को प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान कर दी है। कार्मिक विभाग के प्रस्ताव के अनुसार अनाथ हुए बालक बालिकाओं को वयस्क होने पर पे मैट्रिक्स लेवल 9 में नियुक्तियां दी जाएंगी। तो जो भी अनाथ हुए बालक बालिकाएं उनके लिए साथियों पे मैट्रिक्स लेवल 9 में आपको नियुक्तियां दी जाएंगी। ऐसे अनाथ बालक बालिका नियुक्ति प्राप्त कर सकेंगे जिनके दैनिक अथवा दत्तक ग्रहण करने वाले माता-पिता की मृत्यु कोरोना के कारण 31 मार्च 2023 अथवा इससे पहले हो चुकी हो। ऐसे अनाथ बालक बालिका जिनके माता-पिता में से किसी एक की मृत्यु पूर्व में हो चुकी हो तथा दूसरे की मृत्यु कोरोना के कारण 31 मार्च 2023 या उससे पहले हुई हो और अनाथ होने के समय जिसकी आयु 18 वर्ष से अधिक नहीं हो, को भी नियुक्ति दी जा सकेगी। तो यहाँ पर साथियों ये जानकारी दी गई है आपके लिए।
ऐसे बच्चे जिनके माता-पिता की मृत्यु कोरोना के समय, यानी आपके माता-पिता में से किसी एक की मृत्यु कोरोना से पहले और एक के साथियों कोरोना के समय हो गई है या दोनों के ही कोरोना के समय हो गई है, ऐसे बच्चों को सरकारी नौकरी दी जाएगी, जिसमें बालक एवं बालिका दोनों के लिए प्रावधान रखा गया है। और इसमें 18 वर्ष से उनकी आयु कम होनी चाहिए। जी हाँ साथियों, जब उनके माता-पिता की मृत्यु हुई उस टाइम उनकी आयु 18 वर्ष से कम होनी चाहिए। और अब 18 वर्ष के यदि अब हो चुके हैं प्रेजेंट में, तो उनको सरकारी नौकरी देने का प्रावधान यहाँ पर लागू कर दिया गया है। अनाथ के माता-पिता की मृत्यु की तिथि मुख्यमंत्री कोरोना सहायता योजना 2021 में प्रावधित 15 अक्टूबर 2022 से प्रस्तावित करते हुए, तो इस योजना की साथियों यहाँ पर प्रस्तावित डेट दी हुई है 15 अक्टूबर 2022 से प्रस्तावित करते हुए विस्तारित करते हुए 31 मार्च 2023 की गई है। कोरोना के कारण अनाथ बच्चों को सरकारी नौकरी की घोषणा बजट राज्य बजट 2023-24 में की गई थी। तो 31 मार्च तक आप इस योजना के लिए यदि एलिजिबल है तो आप सरकारी नौकरी पा सकते हैं। यहाँ पर 31 मार्च 2023 तक के लिए यहाँ पर ये जानकारी अपडेट की गई है। तो 31 मार्च 2023 से पहले पहले आप सरकारी नौकरी पा सकते हैं। तो ये है साथियों संपूर्ण जानकारी, जिसमें आपको जिनके जिन कैंडिडेटों के माता-पिता कोरोना के समय गुजर गए थे उनके लिए यहाँ पर सरकारी नौकरी का प्रावधान मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत द्वारा रखा गया है। फिर भी आपको किसी प्रकार का डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फिर मिलेंगे आपसे इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।